हेई गाईज वेल्कम बैक टो मैं यूटीब चैनल कैसे हैं आप सभी आप आप बहुत अच्छे होंगे अगर अपने मेरे यूटीब चैनल को करते हैं सब्सक्राइब देन इट्सक्रेट अगर अब तक नहीं किया तो जल्दी से जाकर मेरे यूटीब चैनल को किजिए लेशेज मीन्स की फेक आई लेशेज तो हम जल्दी से करते हुए इस वीडियो को साथ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हुए रेड चैरी आई लेश हंडर्ड परसंट श्यूमेन हेर ब्लैक यह है कुछ इस तरह से एंड यह है है हैश 026 देख सकते हैं आप कुछ इस तरह स सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे एंड इस बैंड से हम इसको पकड़के रिमॉव करते जाएंगे धीरे-धीरे एंड हमेशा जैसे ही आप न्यू आई लैशिस निकालते हैं तुरंट उसको ऐसे फोल्ड कर लेना यह पास यह वाला ब्रुश है उस पर ऐसे अप्लाई करना और ऐसे छोड़ देना ताकि यह शेप आई लैश की तरह रखे अपनी यह फिर आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं उसके बाद हमें एक मिरर की हल्प से यह देखना है कि इस लैशिस को साइज हमारी नैच्रल आई लैशिसे कितना बड़ है जस्ट प्लेस इट हलकी सी ही बड़ी है गाईज इसे हमेशा पीछे से कट करना जितना आपको एक्स्टा पार्ट लगता है मुझे इतना एक्स्टा लगा था तो मैंने इसे इतना कट कर लिया और गाईज कभी भी आप आई लैशिस को कट करते हैं तो उसका जो बचा हुआ पार्ट होते हैं उसको कभी भी फैक ना मत हमेशा हमें कलेक्ट करते रहना जाहिए हमारी जो कटिंग है लैशिस की वो क्योंकि कई बार ऐसा होते हैं कि हमें सिर्फ पीछे पीछे हमारी आई लैशिस हैवी चाहिए होते हैं तो वो उसमें काम आ जाती है अब हम इसे दुबारा रखके देखेंगे कि हमारी लैशिस ये पूरी है कि और कटिंगे ज़रूरत है ये परफेक्ट साइज है मेरी आई लैशिस का गाइस मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूं कि कभी भी अपनी लैशिस को यहां से नहीं लगाना चाहिए बिल्कुल इनर कॉर्णर से लैशिस को नहीं लगाना चाहिए क्या होते है कहीं बार हमारी आईज ना वाटरी हो जाती है जिस वजह से जो आई लैश ग्लू है वो रिमूव होने लगती है तो अच्छा नहीं लगता है कि आपकी आफ्रेंड से आई लैश रिमूव हो तो हमेशा हमें इस पॉर्शन से थोड़ा सा आगे से लगानी चाहि हमारी आई लैश आपने मेरी वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया है अब मैं आपको यह वल्य आई लैश लगा के दिखाते हैं उसके बाद मैं मिलती हो आपको गाईज आप देख सकते हैं कितना यह लैश मेरी आईस पे फिट हो चुकी हैं ऐसे ही अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगती हो या किसी कॉंटेंट पे आप वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को किज़े लाइक शब सब्सक्राइब अगर आपको किसी कॉंटेंट पे वीडियो देखने हैं तो आप मुझे डियम भी कर सकते हैं या या यूटिब के कमेंट सेक्शन में कमेंट्स भी कर सकते हैं बाई गाइस टेक क्या